सर्वेभ्यो नमः। devvani sanskritam यूट्यूब चलदृश्यं प्रति भवतां भवतीनां च हार्दं स्वागतम्। मित्रों, अष्टाध्यायीभाष्य-प्रथमावृत्तिः तृतीयः अध्यायः प्रथमः पादः, कक्षा संख्या 34 को आज हम पढ़ेंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इन व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करें। चलिएगा, गत कक्षा में मैंने आपको यहां तक पढ़ा दिया था। 113वां सूत्र हमने पढ़ लिया था, मृजेर विभाषा। आज हम आगे पढ़ना आरंभ करते हैं 114वें सूत्र से। पुस्तक को आप उद्घाटित कर लीजिएगा, खोल लीजिएगा, उसको ओपन कीजिएगा। सूत्र है हमारा राजसूय सूर्य मृषोद्य रुच्य कुप्य कृष्टपच्याव्यथ्याः। राजसूय सूर्य मृषोद्य रुच्य कुप्य कृष्टपच्याव्यथ्याः प्रथमा विभक्ति बहुवचनान्तम। समासः राजसूय इत्य-, इत्यत्र इतरेतर योग द्वंद्वः। इन सभी में इतरेतर योग द्वंद्व का समास कर दिया है। आप इसका विग्रह स्वयं कर सकते हैं, मैं भी आपको करने में सहयोग करता हूं। यहाँ पर सभी शब्द अलग-अलग दे दिए हैं, इनके साथ हम कर लेंगे। राजसूयश्च सूर्यश्च मृषोद्यश्च रुच्यश्च कुप्यश्च कृष्टपच्य पच्यश्च अव्यथ्यश्च राजसूय सूर्य मृषोद्य रुच्य कुप्य कृष्टपच्याव्यथ्याः। इतरेतर योग द्वंद्व समास हो गया, ठीक है। अर्थः राजसूय सूर्य मृषोद्य रुच्य कुप्य कृष्टपच्य अव्यथ्य इत्येते शब्दाः क्यप् प्रत्ययान्ता निपात्यन्ते। ठीक है। राजसूय सूर्य मृषोद्य रुच्य कुप्य कृष्टपच्य अव्यथ्य, ये शब्द क्या है? क्या प्रत्यांत निपातन किए जाते हैं। अर्थात कुछ कार्यों को रोका जा रहा है, कुछ कार्य जो प्राप्त नहीं थे उनको कराया जा रहा है। ठीक है, यही निपातन है। आइएगा यहाँ पर अब देख लेते हैं क्या क्या निपातन है किसके शब्द के अंदर। गुरुजी ने लिख दिया है।
राजसूय, राजन शब्द पूर्वात् शुई धातोः कर्मणि अधिकरणे वा क्यप् प्रत्ययः तुगभावो दीर्घत्वं च निपात्यते। कहते हैं राजन शब्द के पूर्व में रहते हुए, उपपद में रहते हुए शुई धातु, ये शुई है, शुई धातु से कर्म कारक में अथवा अधिकरण कारक में क्या प्रत्यय, क्या प्रत्यय कर रहे हैं और तुक अभाव, जो क्या प्रत्यय होने पर क्या प्राप्त हो रहा है, तुक हो रहा है, ह्रस्व से पिति कृति तुक से तुक प्राप्त है तो उसको मना कर रहे हैं कि वो नहीं होगा, तो उसका तुक का अभाव, तो तुक अभाव दीर्घत्वम च, और या दीर्घ की दीर्घ कर रहे हैं, उ है तो उ कर रहे हैं, दीर्घत्वम च निपात्यते और दीर्घ कर रहे हैं, किसी से प्राप्त नहीं था तो दीर्घ कर रहे हैं। तो देखिएगा तो ये हो गया, तो ये राजसूय, ठीक है, राजसूय ये क्या है, एक प्रकार का यज्ञ है, राजाओं के द्वारा जो किया जाने वाला एक यज्ञ है। राजा लोग जिस कर्म में, ठीक है, जिस जिस कर्म को अथवा जिस कर्म में अपनी उन्नति के लिए कुछ करते हैं तो उसी को राजसूय यज्ञ कहते हैं। अभी हिंदी में पढ़ेंगे, हिंदी मार दिया गुरु जी ने। सूर्य, सूर्य में निपातन बता रहे हैं, इति शु प्रेरणे इत्यस्मात् त्रिगतौ इत्यस्माद् वा कर्तरी क्यप निपात्यते। कहते हैं ये जो सूर्य शब्द है ये दो धातु से बना सकते हैं, एक तो शु प्रेरणे धातु है उससे, अथवा श्री गतौ धातु से कर्ता में, ठीक है, कर्ता में दोनों कर्ता में क्या प्रत्यय निपातन किया गया है। अब बता रहे हैं कैसे बनाना है, देखिएगा। बताते हैं कि श्री गतौ इत्यतस्मात् क्यपि परतः उत्वम एवं सुप्रेरणे अस्मात् क्यपि परतो रूढ़ागमो निपात्यते। कहते हैं कि यदि श्री धातु से बनाएंगे श्री गतौ से, तो कह रहे हैं क्यप के परे रहते, क्यप प्रत्यय के परे रहते उत्व, माने श्री धातु को उकार का निपातन कर रहे हैं, री को उ कर रहे हैं, ठीक है, री को उ कर देंगे तो क्या बन जाएगा, यहां देख लीजिएगा, श्री है ये, श्री को री को उ करेंगे तो उ क्या है, उरण रपरा के सहयोग से रपर वाला हो जाएगा, तो रपर वाला हो जाएगा तो क्या होगा, उर होगा, ये सुर माने उर हो जाएगा, सुर बन जाएगा, सुर और क्यप का या, ठीक है, क्यप का या। अब यहाँ पर क्या है, एक सूत्र लग जाएगा व्याकरण का, हाली च। आठवें अध्याय के दूसरे पाद का सूत्र है हाली च, या नीचे लिखा हुआ है, अभी पढ़ेंगे। हाली च से क्या हो जाएगा, रेफ की उपधा को हल्के परिणत दीर्घ हो जाएगा, तो इसको ऐसा हो जाएगा सूर्य, तो सूर्य या सूर्य बन गया, श्री धातु से सूर्य बन गया, सूर्य विसर्ग आप फिर स्वाद उत्पत्ति हो जाएगी सूर्य। और अथवा शु प्रेरणा से बनाएंगे तो क्या होगा, शु से क्यप प्रत्यय के पहले तो रुट आगम कर देंगे इसको, क्यप प्रत्यय को रुट आगम, तो रुट आगम कर देंगे तो कैसे बनेगा इसका, इसका ऐसे बनेगा, ये शु धातु है, धात्वादे शह सह से स हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये सु, और ये क्यप का या, ठीक है, क्यप के पर रहते रुट आगम हो जाएगा, तो आद्यंत टकित इसको ही होगा क्यप को, तो आद्यंत टकित से आदि में होगा रुट आगम इसके, तो ये आ जाएगा रुट, रुट का, रुट का टकीत संज्ञा उकीत संज्ञा र बचेगा केवल, क्या बचा र। अब इसको जोड़ देंगे तो क्या बन जाएगा, ये सूर्य बन गया, स्वाद उत्पत्ति करके सूर्य बन गया। ऐसे भी बना सकते हैं सूर्य, हाँ ठीक है, ये दिख रहा होगा आपको, ये हो गया, बाकी सरल है, ठीक है। और आगे कहते हैं मृषोद्यम इति मृषा पूर्वस्य वद धातो क्या प्रत्यय निपात्यते। मृषा उपपद के रहते हुए वद धातु से क्यप कर दिया, ठीक है। और कहते हैं वदः सुपि क्यप क्यपचा इति यत क्यपोः प्राप्तयो नित्यम क्यप निपात्यते। ये क्या है, वद धातु है, तो वदा सुपि क्यपचा हमने पिछली कक्षा में पढ़ा था, तो यहाँ पर क्या क्यप और यत दोनों होते हैं वद धातु से, तो यहाँ पर कह रहे हैं वद इसलिए केवल यहाँ पर मृषा उपपद रहते हुए तो क्यप ही होगा, ठीक है, क्यप होगा तो क्या होगा यहाँ पर क्यप के होने से, क्यप के होने से ये मृषा, मृषा है, ये पूरा मृषा ऐसा, ये मृषा है और वद धातु आ जाएगी और क्यप हो जाएगा, तो इस क्यप के परे रहते वद धातु को वच, वचि स्वपि यजादि नाम किति यजादि गण में पड़ी हुई है, तो संप्रसारण हो जाएगा, ध्यान देंगे क्या होगा संप्रसारण। मैं बोर्ड पर आपको लिखा के बता देता हूं, देखिएगा। ये क्या है, मृषा, ये अव्यय है मृषा, ठीक है, मृषा बोलते झूठ, मृषा और ये सु और वद, वध धातु से क्या प्रत्यय हो जाएगा? ठीक है, ये क्या हो गया। अब क्या हो जाएगा? इसका उपा इसी उपपद मतिंग आदि से समास हो जाएगा। समास होकर के पूरा सब कुछ ये हट जाएगा, इत संज्ञा हो जाएगी। क्या बचेगा आपका? मृ का और वध। इस सूत्र ने राजसूय सूर्य, इससे क्या हो गया है? क्या प्रत्यय किया गया है। बाकी जो जो सूत्र प्राप्त है वो अपने आप होते जाएँगे। तो अब क्या हो जाएगा? मृषा वध। अब इस क्यप है तो इसके परिणति क्या? वच्ची स्वप्य जाति नाम किति, ये इसको संप्रसारण हुआ। ये कहना संप्रसारण, तो इसको क्या संप्रसारण होगा? उ और ये आ। संप्रसारणाच्य से पूर्व रूप होकर के क्या हो जाएगा? दोनों के स्थान में उ। ठीक है, उ हो गया। अब हमारी स्थिति क्या हो गई? क्या हुई? मृषा, मृषा और ये उ और द और या। अब यहाँ पर आध गुणा प्राप्त हो जाएगा तो मृषो हो जाएगा। तो मृषोद्या और स्वादुत्पत्ति कर, स्वादुत्पत्ति करके यहाँ पर सु आ जाएगा, नपुंसक लिंग है इसलिए इसको अम हो जाएगा, अतो अम और अमी पूर्व लग करके क्या बन जाएगा इसको? मृषोद्यम। ये बन जाएगा मृषोद्यम। ठीक है, ये हो जाएगा मृषोद्यम। ठीक है, चलिएगा। तो ये होगा मृषोद्यम। अब ये हो गया रुच्याः इति रुच धातो कर्तरी क्यप निपात्यते णतो अपवादः। ये रुच धातु से क्या है? कर्ता में, कर्तृवाच्य को कहने के लिए कर्ता कारक में, ठीक है, तो क्या है? क्यप प्रत्यय क्या निपातन किया जाता है। रे हलोणियत से क्या प्राप्त था इसको? णेत प्राप्त था। क्या? रे हलोणियत, वैसे इसको हाँ रे हलोणियत से क्या है इसको? णेत प्राप्त था। तो णेत का अपवाद या क्यप कर दिया तो कुछ भी नहीं है, क्यप होने से गुण नहीं होगा और बाकी का रुच्य है ऐसे बन जाएगा। ठीक है, कुप्यम इत्यत्र गुप धातोः क्यप आदेः गकारस्य च कत्वं निपात्यते संज्ञायां विषये।
अण्यतो अपवाद। कहते हैं कुप्यम कैसे बन गया? गुप गुप धातु है। गुप धातु से क्यप कर दिया और गुप धातु के आदि ग को का कर दिया। तो क्या बने? कुप और यह कुप्यम निपात संज्ञायाम। किसी विशेष का नाम में, नाम होगा तभी गुप कुप्यम, ठीक है? अभी बताएँगे, उदाहरण का अर्थ दिया गुरुजी ने पढ़ेंगे। तो ये भी रे हलोनियत से अणित प्राप्त था, उसका अपवाद है। कृष्णपक्षा इति। कृष्ण पूर्वात पच धातोः संज्ञायाम विषये कर्म कर्तरी क्यप निपात्यते। कहते हैं कृष्णपक्षा ये जो शब्द है, ये क्या कृष्ण शब्द के रहते, पूर्व में रहते पच धातु ते संज्ञा विषय में कर्म कर्ता में। कर्म कर्ता माने पहले जो कर्म था वो कर्ता बन जाए, इसको कहने के लिए। कहने इस वाच्य में क्या है, क्या प्रत्यय का निपातन किया गया है। तो कृष्ण पच्या का अर्थ होता है कि पहले क्या करते हैं, कृष्ण पच्चा माने ऐसी फ़सल जो जुते हुए खेत में स्वयं उग करके पक जाए। नहीं तो क्या होता है, फ़सल को पकाना पड़ता है, बोना, बो करके बीज उगाना पड़ता है, सब कुछ करना पड़ता है। परंतु ऐसी फ़सल के खेत जोत दिया और अपने आप उग गई और अपने आप पक गई, बिना पानी वानी की कोई ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बहुत सारी ऐसी फ़सलें हैं, ठीक है। तो कृष्ण पच्चा हो गया, सामान्य इसमें स्त्रीलिंग है तो कृष्ण पच्चा बता रहे हैं। या कृष्ण पच्चा ये बहुवचन में भी आ सकता है, यहाँ पर अब ये उदाहरण में देख रहे हैं, कृष्ण पच्चा बहुवचन में है, ठीक है, ये बहुवचन में है। या ये संधि से लोप हो रहा है, वैसे यहाँ पर विसर्ग था, क्या तो ये हो गया, ठीक है। अव्या अव्यत अव्यथ्या इति नई पूर्वात व्यथ धातो कर्तरी क्यप निपात्यते, नई पूर्व व्यथ धातु से कर्ता में, कर्ता कारक में क्यप का निपातन किया गया है, ठीक है। तो नई का ये आया है, व्यथ है और क्यप हो गया यह, बाकी तो सामान्य है, कुछ भी प्राप्त ही नहीं यहाँ पर। तो अव्यथ्य आ जाइएगा। अब इसके ये तो निपातन बता दिया, अब इसको उदाहरणों में दिखा रहे हैं गुरुजी, ठीक है, ये उदाहरण मुख्य रूप से दिखा रहे हैं। राजा राज्य सोतव्यो राजा वा वेह सूयते राजसूयो यज्ञ। कहते हैं राज्य सोतव्य, राजा के द्वारा जो किया जाता है, सोतव्य अभिषव्य यज्ञ किया जाता है, अथवा राजा वा इह सूयते, अथवा राजा यहाँ पर यज्ञ करता है, अच्छा कार्य करता है, तो क्या है वो राजसूय यज्ञ, राजसूय यज्ञ कहा जाता है।
ठीक है? सरति निरंतरम लोकैः सह गच्छतीति सूर्यः। श्री श्री धातु से बनाएँगे, श्री गतौ से तो क्या अर्थ निकलेगा इसका? सरति निरंतरम लोकैः सह गच्छति। लोकैः माने निरंतर, जैसे जैसे ये पृथ्वी लोक, चंद्र लोक, बहुत सारे लोक हैं, इन लोकों के साथ ही साथ गति करता रहता है। माने ये भी गति करते हैं, वो भी गति करता रहता है, सूर्य की भी गति है, सूर्य तो चक्कर लगाता है, ठीक है। तो इन सभी लोकों के साथ वो जो जाता है उसको सूर्य है, सूर्य बोलते हैं, ये सन, जिसको सन को बता रहे हैं, ठीक है। अथवा कर्मणि, कर्म में बताते हैं, ठीक है, कर्म में या, या, यहाँ ऊपर बताया था ये, हाँ, श्रीगतौ से तो कर्ता में बताया था, ठीक है, और ये अब है कर्म में, कर्म में देखते हैं, कर्मणि श्रियते विज्ञायते विज्ञाप्यते वा विद्वद्भिः सूर्यः। कहते हैं जिसको विद्वान लोग जानते हैं अथवा जनाते हैं दूसरे लोगों को, वह होता है सूर्य। सूर्य कौन सा कहते हैं? यहां सूर्य का अर्थ है परमात्मा, परमात्मा का भी नाम सूर्य है, ठीक है, तो यहां है सूर्य। यद्वा अथवा शु धातो सुवती प्रेरयतीति सूर्यः, ठीक है। अच्छा, ये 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 कर्म में कर दिया इन्होंने, ठीक है, और ये कर्ता में था। अब शु धातु से बता रहे हैं, शु धातु से कहते हैं बनाएँगे तो क्या होगा, सुवती प्रेरयति स सूर्य, जो प्रेरणा देता है, ये सूर्य सूर्य है, उगता है तो लोगों को प्रेरणा देता है, उठो मैं भी उठ के आ गया, मैं भी गति कर रहा हूं, आप भी काम करो, आप भी गति करो। तो प्रेरणा के प्रेरणा देने के कारण क्या है, सूर्य को सूर्य कहा जाता है, ठीक है। ऐसे परमात्मा को भी ले सकते हैं, यहाँ पर परमात्मा भी प्रेरणा देता है अंदर से। मृषोद्यम वाक्यम माने झूठा वाक्य, ये तो था ही मृषोद्यम माने झूठा बोलना, झूठ बोलना, झूठ बोलना वही है झूठ बोलने वाला जो वाक्य है। तो मृषोद्यम वाक्यम रोचते असौ रुच्या, जो चीज अच्छी लगती है उसको रुच्या कहा गया है यहाँ पर, तो करता है यहाँ पर, करता ही तो है, माने।
ये संप्रदान का उसमें रुच्यर्थानाम प्रियमाण, जो चीज़ अच्छी लगती है, है वो क्या होता है? कर्ता होता है, जिसको अच्छी लगती है वो संप्रदान होता है। तो यहाँ पर क्या है? रुच रोचते असौ रुच्य, जो अच्छा लगता है वो क्या है? रुच्य। तो ये यहाँ रुच्य बन गया। कुप्यम, ये कुप्यम भी क्या है? गुप धातु से था। तो यहाँ पर कुप्यम का जो गुरुजी ने अर्थ दिया है वो दिया है सोने चांदी से भिन्न एक धातु होती है, जो सोने, सोना नहीं है चांदी नहीं, उससे भिन्न जो धातु है उसको बोलते हैं कुप्यम। ये हो गया। आगे कृष्ण, कृष्टे पच्यन्ते कृष्टपच्चाः, माने कृष्टे माने जुते हुए खेत में, पच्यन्ते स्वयमेव, अपने आप जो पक जाते हैं उनको बोलते हैं कृष्टपच्चाः, माने कृष्टपच्चाः पौधे फसल, ठीक है। न व्यथन्ते न व्यथते अव्यथ्यः, जो दुख नहीं देता, जो कष्टकारक नहीं है, ठीक है, ये हो जाएगा। अब देखिएगा, अब हम यहाँ पर देख लेते हैं, यहाँ गुरुजी ने अर्थ दिया है उनका, उन, उन शब्दों का अर्थ देख लेते हैं। मृषोद्यम झूठा वचन, रुच्यम सुंदर, ठीक है, कुप्यम सोने चांदी से भिन्न जो धातु, ठीक है, और कृष्णपच्चा हल से चली हुई भूमि में स्वयं ही पक जाते हैं ऐसे पौधे, कृष्णपच्चा, तो ये ये बाकी सामान्य, ठीक है। अव्यथ्या जो व्यथित नहीं होता, दुखी नहीं होता, ये कर्ता में आ गया है, ठीक है। बाकी सभी संस्कृत में आपको समझा दिया है। वैसे इस सूत्र के अंदर ऐसे उदाहरण दिए गए हैं कि जिनका उतना अधिक प्रयोग तो नहीं है, ठीक है। सूर्य शब्द ध्यान देंगे, सूर्य शब्द आपको व्याकरण में यदि व्युत्पत्ति दे, उसको बनाया महर्षि पाणिनि ने तो यही बनाया सूर्य, ये देख रहे हैं आप, राजसूय यही बनाया है, ठीक है। और बाकी के शब्द ये उतने प्रसिद्ध नहीं है, राजसूय और सूर्य ये दो शब्द प्रसिद्ध हैं, तो इनकी व्युत्पत्ति हमें देखें तो यही देखें, ठीक है। चलिएगा, ये सूत्र हो गया, बड़ा सूत्र था, कठिन नहीं है, ठीक है। इसमें कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो आपको समझ में नहीं आई, ठीक है। बाकी सभी यहाँ लिख दिया है, जो चीज कार्य प्राप्त नहीं थे उनको प्राप्त करा दिया, जो अधिक प्राप्त थे उनको रोक दिया है, बस इतना ही है, ठीक है। चलिएगा आगे आ जाइएगा। सरल सरल नहीं, ये सभी निपातन के सूत्र हैं।
भिद्योध्यौ नदे, भिद्योध्यौ प्रथमा व्यक्ति बहुवचनांतम, नदे सप्तमी व्यक्ति एक वचनांतम समासः। भिद्यश्च उद्ध्यश्च भिद्योध्यौ इतरेतर योग द्वंद्वः, ठीक है। अनुवृत्ति क्यप धातो प्रत्यय परश्चयन की अनुवृत्ति है। अर्थः भिद्या उद्ध्या इत्येतौ शब्दौ नदे भिधे कर्तरी वाच्ये क्या प्रत्ययांतौ निपात्येते, ठीक है। क्या कहते हैं? भिद्य और उद्ध्य ये दो शब्द नदे अविदे, नदे माने जो पानी का नदे नदियां होती हैं या ता नद होते हैं, बड़े बड़े नहरें होती हैं, उनको कहना हो तो क्या है, कर्तृवाच्य में क्या प्रत्यांत निपातन किए गए हैं। क्या निपातन किया गया? उदाहरण बताते हैं। भिद धातु हो, भिद धातु से कूलानी भिनत्ती भिद्यो नदः, माने कूल माने ऐसी नदियां जो तेज चलती हैं, पानी भर के चलती हैं, तो जब पानी उनमें बहाव आता है तो जो साइड साइड होती है उनके किनारे वो टूट जाते हैं। तो किनारों को तोड़ने वाली जो नदियां उनको क्या बोलते हैं? भिद्यो नद्याः, नदः माने ऐसी नदी भिद्यः, ठीक है, तो नदः। उज्झ उत्सर्गे उन्दी क्लेदने इत्यस इत्येतस्मात् उज्झति उत्सृजति जलानि इत्युद्ध्यः उद्ध्यो नदः। ये दो प्रकार से बना सकते हैं इसमें, उज्झ अथवा उंदी, इनमें से किसी से बना सकते हैं, ठीक है। तो कहते हैं इसकी व्युत्पत्ति उज्झति उत्सृजति जलानी इत उद्यो नदः, वही अर्थ है तटों को इतना कि उसके इतना तेज उसमें भी अधिक पानी आ जाता है, उसके तट होते हैं वो गीले हो जाते हैं, बाहरी साइड से भी गीले हो जाते हैं, ठीक है, पानी ओवर निकल जाता है, ठीक है। तो ऐसे न तट को नदो नद को क्या बोलते हैं? उद्ध्या। चलिएगा, सरल है, इसमें कुछ भी नहीं है, शब्द निपातन किए गए यहाँ पर। यहाँ लिखा हुआ गुरुजी ने ये क्या प्रत्यय भेद तथा उंदी धातु से निपातन किया जाता है। उद्य में उंदी धातु से नकार का लोप तथा धकार का निपातन हो जाता है, अथवा उज्झ उत्सर्गे धातु से क्या परे रहते झकार को धत्व भी निपातन से होता है। तो किसी से बना लेंगे, हमें बने हुए शब्द हैं, ये तो केवल देखने के लिए है कि ऐसा ऐसा हो गया है, तो उसके हिसाब से केवल इन धातुओं से बना, उज्झ से बना सकते हैं अथवा उंदी से बना सकते हैं, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर जग झ को ध हो जाएगा, तो ये और ये ये ज को द हो जाएगा अपने आप, तो उद्ध बन जाएगा, ठीक है, क्या प्रत्यय हो जाएगा।
ठीक है, और उंदी से बनाएँगे तो नकार का लोप कर दिया, ठीक है, और दकार को, जो नकार का लोप तथा दकार को धकार कर दिया तो उन्ध्या उध्या बन जाएगा इससे भी। चलिएगा। आ, वैसे यहाँ पर जब इससे बनाएँगे उज्झ से तो झको तो क्या हो जाएगा? ध हो जाएगा। यही लिख रहे हैं गुरुजी। झकार को धत्व बी निपातन से हो जाएगा उज्ज में। और ये जा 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 को वास्तव में हमें द करना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा? द। तभी बनेगा। और जब उंदी से बनाएँगे, उंदी से बनाएँगे तब क्या होगा? तब यहाँ पर द्वित्व हो जाएगा। संधि माने संधि सूत्र से द्वित्व हो जाएगा। ठीक है? यहाँ द्वित्व हो जाएगा आ, इसको य के परे रहते धको द्वित्व हो जाएगा। दो बार उच्चारण हो जाएगा। फिर झ जलाम जश झशी से पूर्व वाले ध को द हो जाएगा। ठीक है? तो इस प्रकार से उध्या बन जाएगा। ठीक है? परंतु इतनी राम कहानी की कोई आवश्यकता भी नहीं है। यहाँ पर महर्षि पाणिनि ने बने बनाए शब्द निपातन कर दिए। ठीक है? चलिएगा, आ जाइए। पुष्य सिद्ध्यौ नक्षत्रे, पुष्य सिद्ध्यौ प्रथमा व्यक्ति द्विवचनांतम, नक्षत्रे सप्तमी व्यक्ति एकवचनांतम। समासः पुष्य सिद्ध्यौ इत्यत्र एकत्रेतर योग द्वंद्वः। सामान्य पुष्यश्च सिद्धिश्च पुष्य सिद्ध्यौ इतरेतर योग द्वंद्वः। ठीक है। पुष्यश्च सिद्ध्यश्च पुष्य सिद्ध्यौ इतरेतर हो गया। अनुवृत्ति क्यप धातो प्रत्यय परश्चिन अनुवृत्ति है। अर्थ नक्षत्रे भिदे पुषेः सिद्धेश्च धातो क्यप निपात्यते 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 धिकरणे कारके। नक्षत्र विधेय होने पर नक्षत्र यदि कहना हो तो पुष धातु से और सिद्ध धातु से क्या है कि प्रत्यय का निपातन किया जा रहा है। उदाहरण, पुष्यंती अस्मिन कार्याणि सपुष्याः, जिस जिस नक्षत्र में कार्य पुष्ट होते हैं, अच्छे होते हैं, तो उस नक्षत्र को क्या बोलते हैं? पुष्य नक्षत्र। सिद्ध्यंती अस्मिन कार्याणि सिद्ध्याः, ठीक है, जिसमें कार्यों की सिद्धि होती है उसको सिद्ध नक्षत्र बोलते हैं। ये लिखा है नक्षत्र विशेष, पुष्य नक्षत्र विशेष को कहा जाता है। तो इसमें कुछ भी नहीं है, तो क्या प्रत्यय कर दिया है, बाकी तो है नहीं कुछ भी।
ठीक है, तो यहां समझ लीजिएगा, जैसे यहां कह रहे हैं सिद्ध धातु से क्यप का निपातन कर दिया तो क्या बन गया? सिद्ध्या। अब यहां पर थोड़ा सा ये डाउट हो जाता है कि सिद्ध धातु है, मैंने पहले ही बताया था, अभी फिर बताता हूं। सिद्ध धातु है सिद्ध, सिद्ध है तो उसको धात्वादेश शाह सा से सा हो गया तो सिद्ध, और ये क्यप का या हो गया, ठीक है, ये क्या हो गया? क्यप का या। अब यहां पर यहां पर ये द कहां से आया? तो ये मैंने बताया था अभी, जो द्वित्व करने वाला सूत्र है उसको लिख लीजिएगा। अनचीचा है ये, अ न ची चा, ये आठ चार संख्या भी बता देता हूं मैं आपको। ये आठवें अध्याय के चौथे पाद का छियालीसवां सूत्र है, एट फोर्टी सिक्स। इससे क्या हो जाता है? द्वित्व हो जाता है। इसको अनचीचा से इसको धा धा दो बार हो जाएगा। फिर क्या है, झलाम जश जसी से इसको क्या हो जाएगा? इसको द हो जाएगा, तो बन जाएगा सिद्ध्या, ऐसे बनेगा, ठीक है। ऐसे ही पहले मैंने दुत्त बताया था, वहां पर भी दुत्त होगा, ठीक है, अनचीचा लगेगा, ठीक है। चलिएगा, विपूय विनीय जित्या मुंजा कल्का हालिषु। विपूय विनीय जित्याः प्रथमा व्यक्ति बहुवचनांतम, मुंजा कल्का हलिषु सप्तमी व्यक्ति बहुवचनांतम। समास उभयत्र इतरेतर योग द्वंद्व, दोनों जगह इतरेतर योग द्वंद्व है। तो विग्रह मैं आपको करा देता हूं इसका, देखिएगा। विपूयश्च विनीयश्च जित्यश्च विपूय विनीय जित्याः, ये विग्रह हो गया। मुंजश्च कल्कश्च हल हलिश्च मुंज कल्क हलयः तेषु मुंज कल्क हलिषु, ये इसका विग्रह हो गया। दोनों जगह इतरेतर योग द्वंद्व समास है। आइएगा अनुवृत्ति, क्यप धातोः प्रत्ययः परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थः विपूय विनीय जित्या इत्येते शब्दान् यथासंख्यं मुंज कल्क हलि इत्येतेष्वर्थेषु निपात्यन्ते, ठीक है।
विपूय, विनीय और जित्य ये शब्द यथासंख्य करके क्रम से विपूय मुंज के अर्थ में और विनीय कल्क के अर्थ में, जित्य हली के अर्थ में निपातन किए जाते हैं, ठीक है। विपूय इत्यत्र विपूर्वात् पुय पवने इत्यस्मात् धातोः, विनीय इत्यत्र विपूर्वा नी धातोः, जी इत्यत्र जित्य जित्या इत्यत्र च जि धा जि जये इत्यस्मात् धातोः कर्मणि क्यप निपात्यते। कर्म में क्यप कर रहे हैं, ये जी धातु, जी धातु से बना दिया, ठीक है। उदाहरण, विपूयो मुंजः माने विपूय मुंज माने एकदम शुद्ध मूंज, मूंज होती है, पहले एक मूंज होती थी जिससे रस्सी बटी जाती थी, प्राचीन काल की है, तो मूंज का यज्ञ आदि में भी बहुत प्रयोग हो जाता, प्रयोग किया जाता था, वो पवित्र मानी जाती है। तो विपूय मुंजः और विनीय कल्कः, ये कल्क औषधि, औषधि बनाई जाती है, उसकी पिट्ठी होती है, पिट्टी बोलते हैं, भिन्न भिन्न भाषा में कुछ बोलते होंगे। औषधियों को कूट कूट करके ना उसकी पिट्ठी बनाई जाती है, फिर उसमें टैबलेट गोली सी बनाई जाती है, तो उसको बोलते हैं विनीय कल्कः। और जित्यो हली ही, हली, हली का अर्थ होता है हल, बड़ा हल, तो जित्यो हली, हल को कहना होगा तो जित्याह माने अच्छा हल कह सकते हैं, तो खेत जोतते जल्दी जल्दी, ठीक है, तो ये हल को कहना होगा। तभी है, इनके अलावा भिन्न अर्थ को कहना होगा तो फिर इनसे क्या प्रत्यय प्राप्त होगा? पु धातु से, नी धातु से, जी धातु से, अचो यत से यत प्राप्त होगा। ध्यान देंगे, फिर ये नहीं होगा, अचो यत से यत होगा फिर, ठीक है। आइएगा यहाँ पर क्या कहते हैं गुरुजी ने, हिंदी में देख लेते हैं थोड़ा सा। ये है विपूर्व, विपूर्वक पुई धातु से मुंज अर्थ में विपूय, विपूर्वक नी धातु से कल्क अर्थ में विनीय तथा जी धातु से हल हली अर्थ में जित्त शब्द निपातन किए जाते हैं। जित्या में तुक आगम ह्रस्व से पितिकृति तुक से हो ही जाएगा, ठीक है जी, और क्या तुक हो जाएगा। विपु विपूयो मुंजः मूज विनीय कल्का औषधि की पीठी जित्यो हलि बड़ा हल। जब मुंज कल्क हली ये अर्थ नहीं होंगे तब इन धातुओं के अजंत होने से अचो यत से यत प्रत्यय की प्राप्ति होगी। अच से जो रूप बनेगा वो बन जाएगा, वो अभी बनाना नहीं है हमें, ठीक है। चलिएगा, ये हो गया आपका, आगे आ जाइएगा।
ये ऐसे सूत्र हैं, इनका प्रयोग बहुत कम है, परंतु क्रम में है इसलिए हम पढ़ रहे हैं। प्रत्यपिभ्याम ग्रहे है, प्रत्यपिभ्याम पंचमी व्यक्ति द्विवचनांतम, ग्रहे है पंचमी व्यक्ति एक वचनांतम। प्रतिष् समास प्रतिष्ठा पिश्चा प्रत्यपि ताभ्याम प्रत्यपिभ्याम इतरेतर योग द्वंद्वः अनुवृत्ति क्यप धातोः प्रत्ययः परश्च, ठीक है, अर्थः प्रति अपि इत्येवं पूर्वात् ग्रहेर् धातोः क्यप् प्रत्ययो भवति। प्रति अपि इन पूर्वक ग्रह धातु से क्या प्रत्यय होता है, ये निपातन नहीं है, ये प्रत्यय है केवल सीधा, ठीक। उदाहरण, मत्तस्य न प्रतिग्रही प्रतिगृह्यम, तैत्तिरीय ब्राह्मण का वचन है, ये पता दिया है। तस्मान न अपिगृह्यम, ये कात्यायन संहिता का है, ठीक है। तो यहां पर प्रतिगृह्यम बन गया, अपिगृह्यम बन गया। करना क्या है यहां पर, ये लिखा हुआ है, सबसे पहले लिखा प्रत्यपिभ्याम ग्रहेश छंदसी। ये जो सूत्र के जो उदाहरण है ये लोक में नहीं प्रयोग होंगे, इस वार्तिक से छंद में ही प्रयोग बनेंगे। प्रतिगृह्यम अपिगृह्यम इनका प्रयोग कहां पर करना पड़ेगा, छंद में, छंद में ही होगा, ठीक है। आइएगा, अब थोड़ा सा क्या करना है आपको, यहां पर ऐसा हो जाएगा, प्रत्यय ये आपका ग्रह धातु है, क्या प्रत्यय इससे हो गया आपका, ठीक है, इत संज्ञा हो जाएगी। यहां पर संप्रसारण होगा, ध्यान देंगे क्या होगा, संप्रसारण। इस क्या है, कित प्रत्यय, ये सूत्र है, छठवें अध्याय की संख्या भी बता देता हूं, उससे इसमें संप्रसारण होगा। सूत्र है आपका छठवें अध्याय के प्रथम पाद का सोलहवां सूत्र है, ग्रहिज्या वै व्यधि वष्टि विचति वृश्चति पृच्छति वृज्यति नाम गिति च। इससे क्या होगा, संप्रसारण होगा, ठीक है। तो संप्रसारण हो जाएगा, सूत्र संख्या भी लिख देता हूं, छह एक सोलह, ठीक है। नहीं दिख रहा यहां पर, यहां पता लिख देते हैं छह एक सोलह, ठीक है। इससे संप्रसारण होगा, ग्रह धातु पड़ी हुई है तो क्या है ये, क्या पर्याप्त इसको संप्रसारण हो जाएगा, तो र को संप्रसारण क्या होगा, इगेण संप्रसारणम, तो यण को क्या हो जाएगा, र को री हो जाता है संप्रसारण, ठीक है, क्या हो जाएगा, री हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, गृहा, और यहाँ पर ऐसा हो जाएगा, संप्रसारण की स्थिति ऐसी होगी, देखिएगा पहले क्लियर स्थिति। ये गृह, ये गा और री को क्या हो गया? हाँ र को क्या हो गया? री। और फिर अ बच गया, और ये ह, और ये या, ठीक है। अब संप्रसारण अच्छे लग जाएगा, यहाँ पर संप्रसारण अच्छे पूर्व होकर के री और अ को री बन जाएगा। तो गृह तो प्रतिगृह्य, और नपुंसक लिंग है इसलिए सु आ जाएगा, अतोम अमी पूर्व तो प्रतिगृह्यम। ऐसे ही अपि लग करके अपिगृह्यम, ठीक है, चलिएगा। तो ये हो गया। पदास्वैर्बाह्या पक्षेषु च। पदास्वैर्बाह्या पक्षेषु सप्तमी व्यक्ति बहुवचनांतम च अव्यपदम समासा। पदम च अस्वैरी च बाह्या च पक्ष्यश्च पदास्वैर्बाह्या पक्षाः। तेषु पदास्वैर्बाह्या पक्षेषु इतरेतर योग द्वंद्वः ठीक है? अनुवृत्ति। ग्रहे क्यप धातोः प्रत्ययः परश्च। ठीक है? अर्थः। पदम अस्वैरी, पदम पदम ये बता रहे हैं, पदम वो है पद से पदम। पद माने जो पद संज्ञा होती है जिसकी, एक शब्द। शब्द माने सुप्तिगंतम पदम से पद संज्ञा होती है, वो पद होता है, एक शब्द एक पद ही होता है संस्कृत में। अश्वैरी माने परतंत्र, बाह्या माने बहिर्भूता, बाहर हुए, पक्षे भवः पक्षः, पक्ष में माने किसी एक पक्ष में रहने वाला। अवगृह्यम पदम माने एक अवगृह पद होता है जहाँ पदों को तोड़ सकते हैं। अवगृह इसका वेद आदि के मंत्रों के उच्चारण में इसका प्रयोग किया जाता है। अश्वैरी ठीक है। तो अश्वैरी नहीं, यहाँ पर था, एक मिनट नीचे चले गए हम। ये हो गया इत्येतेषु, यहाँ से इत्येतेषु अर्थेषु ग्रह धातु क्या प्रत्ययो भवति, माने इन अर्थों में ग्रह धातु से क्या प्रत्यय होगा, ठीक है। तो जैसे उदाहरण में दिया है पद प्रगृह्यम पदम, माने प्रगृह्य संज्ञक एक पद, पद को कहा जाए तो ये प्रगृह्यम बन गया। तो यहाँ पर भी वही है पूरा संप्रसारण आदि प्रपूर्वक गृह धातु से यहाँ पर क्या हो गया, संप्रसारण हो गया, प्रगृह्यम पदम बन गया, ठीक है। अवगृह्यम पदम, अवगृह्यम माने जहां से तोड़ने योग्य पद, जहां से तोड़ा तोड़ा जा सकता हो।
अश्वैरी गृह्य का, अश्वैरी अर्थ में गृह्य का इमे, गृह्य का माने ये पराधीन हैं, ये लोग पराधीन हैं, तो गृह्य का इमे, यहाँ विसर्ग संधि हो गई है, तो गृह्य का इमे बाह्य अर्थ में ग्राम गृह्या सेना माने गांव के बाहर की सेना, गांव के किनारे रहने वाली सेना। नगर गृह्या सेना, नगर के बाहर रहने वाली सेना। पक्ष में वासुदेव गृह्याः, वासुदेव के पक्ष वाले। अर्जुन गृह्याः, अर्जुन के पक्ष वाले, ठीक है। तो सब जगह ये अर्थ होंगे तभी ये होगा, ठीक है। यहाँ पर क्या है, प्रपूर्वक है, यहाँ अवपूर्वक है, यहाँ पर कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ एक बात मैं अभी बता दूंगा आपको क्या है ये, ठीक है। आ, और यहाँ पर ग्राम पूर्वक, ग्राम उपपद रहते हुए गृह धातु से क्या प्रत्यय होगा, यहाँ पर नगर पूर्वक होगा, यहाँ पर वासुदेव पूर्वक होगा, यहाँ पर अर्जुन पूर्वक गृह धातु से क्या प्रत्यय संप्रसारण हर जगह होता चला जाएगा, ठीक है। बहुवचन है इसलिए जस आ गया है, यहाँ पर गृह का आ गया है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, का प्रत्यय हो जाएगा। ये पांचवें अध्याय में हम देखेंगे, ठीक है, वहां पर सूत्र हैं का, का प्रत्यय करने के, अल्पे ह्रस्वे आदि, ठीक है। तो यहाँ अल्प अर्थ में, अल्प अर्थ में यहाँ पर क्या हो जाता है, हमने एक गृह बना लिया, फिर उसके बाद में का प्रत्यय कर लिया है। अल्प अर्थ में क्या कर दिया है, का प्रत्यय कर लिया है, तो ये का प्रत्यय का का है। और फिर बहुवचन में तो गृह्य का इमे माने थोड़े से, थोड़े से परतंत्र लोग, ये अर्थ आ गया, ठीक है। पांचवें अध्याय के तीसरे पाद का सूत्र मैं बता देता हूं आपको। अल अल्पे पिचासी में एटी फाइव में सूत्र देख लीजिएगा, ठीक है, वहां पर है ये का प्रत्यय होता है, ठीक है। का कन प्रत्यय, कन माने का बचता है, कहीं कन भी है, कन भी है, का भी है, तो कोई भी वहां करेंगे वहीं का वो प्रकरण है, ठीक है। तो यहाँ ये प्रत्यय हुआ या अलग से हुआ, ये ध्यान देंगे, ठीक है, नहीं तो आप कहें ये कहाँ से आ गया। तो ये हो गया। यहाँ पर देख लीजिएगा, हिंदी में गुरुजी ने अर्थ लिख दिया है। पद प्रगृह्यम पदम माने प्रगृह संज्ञक पद, अवगृह्यम पदम अवग्रह करने योग्य पद, माने अवग्रह का अर्थ होता है अलग अलग करने, करना। अश्वैरी गृह्य काय में ये पराधीन थोड़े से लोग हैं। वाहिया ग्राम गृह्या सेना, गांव के बाहर की सेना, नगर गृह्या सेना, नगर के बाहर की सेना। पक्ष अर्थ में वासुदेव गृह्या वासुदेव के पक्ष वाले, अर्जुन गृह्या अर्जुन के पक्ष वाले।
ठीक है जी, चलिएगा, सरल है। एक सूत्र और पढ़ लेते हैं। विभाषा क्री वृषोः, विभाषा प्रथमा व्यक्ति एक वचनांतम, क्री वृषोः षष्ठी व्यक्ति द्विवचनांतम। समासा क्री च वृष च क्री वृषौ तयोः क्री वृषो इतरेतर योग द्वंद्वः। अनुवृत्ति क्यप धातो प्रत्यय परश्च, इनकी अनुवृत्ति आ रही है। अर्थ क्री वृष इत्येताभ्याम धातुभ्याम विकल्पेन क्यप प्रत्ययो भवति पक्षे ण्यादेव। ठीक है, क्री वृष इन धातुओं से विकल्प करके क्या प्रत्यय होता है, ठीक है, पक्ष में णित भी हो जाता है क्योंकि इनको णित की प्राप्ति थी। किसी को णित की प्राप्ति है, किसी को क्यप की प्राप्ति है, ठीक है। ये कहते हैं कि क्री धातु और वृष धातु से क्या होता, विकल्प करके क्या होता है, क्यप होता है। क्री धातु थी, क्री धातु को रि हलोर्णियत रिवर्णंत है तो इसलिए रे हलोर्णियत से णित प्राप्त था। और वृष धातु कैसी है, ऋदुपध, इसलिए इसको क्या है, ऋदुपधाचा क्लिपिचते है से क्या प्राप्त था, जो हमने पिछली कक्षा में पढ़ लिया था, क्या प्राप्त था, ठीक है। तो इन दोनों के, इन दोनों के साथ में अणित और क्यप के नित्य ही क्यप प्राप्त था, विकल्प कर दिया, विकल्प कर दिया तो पक्ष में अब क्या हो जाएगा, अणित हो जाएगा, इसी से अणित ही होगा, ठीक है। अभी देख लेते हैं उदाहरण में, कृत्यम कार्यम वृष्यम वर्ष्यम, ठीक है, सरल है, ध्यान रखेंगे कार्य शब्द और कृत्य शब्द की व्युत्पत्ति यही होती है, विभाषा कृवृषो, ध्यान रख लीजिएगा, मैं तुम आपको बता ध्यान स्मरण दिला रहा हूँ। कार्य शब्द का बहुत बोलचाल में व्यवहार में प्रसिद्ध है, ऐसे ही कृत्यम का भी प्रचलन है। इन दोनों शब्दों की व्युत्पत्ति सिद्धि यहीं पर होती है। अब क्या होगा देखिएगा, यहाँ गुरुजी ने लिख दिया है, वैसे नीचे आ जाइए, पढ़ लेते हैं। क्री तथा वृष धातुओं से विकल्प से क्या प्रत्यय होता है तथा पक्ष में अणित होता है। क्री धातु से रे हलोर्णियत से अणित प्राप्त था, ठीक है, क्या विकल्प से विधान कर दिया इससे, तो पक्ष में अणित होगा, मन बाद में एक पक्ष में रे हलोर्णियत से अणित हो जाएगा। इसी प्रकार विष धातु से ऋदुपदाचा क्लिपिचते से नित्य क्या प्राप्त था, नित्य क्या प्राप्त था, ठीक है।